दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं हमारा चैनल राज यायावर। आज हम बात करेंगे बांदा के बारे में और जितने तरह के बांदा हो सकते हैं जिसे हमने देखा है वो हम आपको आज बताएंगे। ठीक है, तो आज हमारे चैनल के साथ आप बने रहिए और देखिए कितने तरह के बांदा होते हैं, क्या इनका उपयोग है, कब इनको घर आना चाहिए, कैसे इनकी पूजा करनी चाहिए और इससे क्या-क्या बेनिफिट हो सकता है। तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि आज हम यूं ही आपको नहीं बता देंगे, बल्कि जो हमारे दो धार्मिक ग्रंथ हैं जो जिन बांदा के बारे में बताते हैं, उन सारे दोनों धर्म ग्रंथों के साथ कुछ और जो तंत्र शास्त्र होते हैं उसके आधार पर हम बताने जा रहे हैं। तो हमने बहुत सारे वीडियोज़ बनाए हैं जिसमें काकचंडीश्वर तंत्रम का सहारा लिया है, उसके आधार पर बताया, साथ ही लक्ष्मी तंत्रम के आधार पर बताया है और कुछ ला, लाल किताब के माध्यम से बताने की कोशिश की है। बहुत सारे चामुंडा तंत्र जो होता है उसके आधार पर भी बताने की कोशिश कर रहे हैं। जो हमारे पास ज्ञान है वो हम आपको चाहेंगे कि आप बांटें। तो आज हम इसकी शुरुआत कर रहे हैं, कृपया हमारे चैनल के साथ बने रहें आप। तो दोस्तों हम जो है शुरुआत कर रहे हैं सबसे पहले बरगद से। बरगद बहुत ही शुभ पौधा है, हम लोग इसकी पूजा करते हैं। उसका बांदा अश्विनी नक्षत्र में घर लाएं, इससे रोग नष्ट होते हैं। अगर आधा नक्षत्र में इसे सिद्ध कर धारण किया जाए तो सर्वत्र विजयी होता है जो व्यक्ति इसको धारण करता है वो। तो बरगद के बांडा जो है वो बहुत ही शुभ बांडा है। इसको हमने दो तरीके से बताया। उसके बाद में कहा जाता है कि शुक्रवार को घर लाना चाहिए और लक्ष्मी जी के बाजू में बांधा जाता है। इससे इससे हर कार्य में सफलता मिलती है। तो सबसे पहले हमने शुरुआत की बरगद के बांदा से। ठीक है, बरगद के बांदा के बारे में काकचंडीश्वर क्या कहता है, आइए हम जानते हैं कि इस बारे में काकचंडीश्वर क्या कहता है। तो ये देखिए काकचंडीश्वर क्या कहता है भाई, देखिए ये लिखा है कि रोहिणी नक्षत्र में उखाड़ा गया बटवृक्ष से संबंधित बंदा कमर में धारण करने से वीर्य की वृद्धि होती है। यानी जिसका स्पर्म नहीं बनता हो, वीर्य नहीं बनता हो, उसकी वृद्धि हो जाएगी यदि इसको कमर में धारण किया जाए। लेकिन इसे रोहिणी नक्षत्र में उखाड़ना है, ये काकचंडीश्वर कहता है। दोस्तों ये श्लोक संख्या देखिए तीन है, ऊपर वाला मत देखिएगा, हम इसको हाईलाइट कर रहे हैं। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं कि पुष्य नक्षत्र में तिंदुक यानी तेनु जिसको कहते हैं, उस पर होने वाले बंदा को ग्रहण करके मुख में धारण करने से सर्प, बिच्छू और लीता आदि का विष नष्ट हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, कहता है निश्चित रूप से स्वाति नक्षत्र में ब्रह्म वृक्ष का बंदा ग्रहण कर दुग्ध के साथ सेवन करने से आयु और ज्ञान की वृद्धि होती है। यह सत्य है। ब्रह्म वृक्ष किसे कहते हैं? ब्रह्म वृक्ष पलाश को कहते हैं। दोस्तों हमने पलाश पर बहुत बड़ा एक वीडियो बनाया है, आप देख सकते हो उस वीडियो को। और ये देखिए पलाश का बंदा पर देखिए हमने बनाया था, ये देखिए वीडियो है। और इस पर जो है सो ये देखिए ये यह जो हम दिखा रहे हैं वो मूल रूप से बांदा ही है। तो होली के दिन इसको घर में लाना चाहिए। पूजा के बाद घर में, घर के अन्न भंडार में रखने से कभी भी धन धान्य की कमी नहीं होती है, लगातार वृद्धि होती ही रहती है। हमने पूरा वीडियो इस पर बनाया, तो कृपया आप इसको देख लें।
और <clears throat> लगातार पलाश का बंदा पर हमने बहुत सारी चीज़ों को दिखाया है। पलाश का बांदा होली के दिन घर में लाना है, फिर से एक बार हम बता रिपीट कर रहे हैं, पूजा के बाद अंड जहाँ है वहाँ रखना चाहिए। अब आइए गुलर के बांदा के बारे में बात करते हैं। गुलर का बांदा कहता है कि रोहिणी नक्षत्र में घर में लाएं और घर के मंदिर में रखने से धन धान्य की वृद्धि होने लगती है। ये देखिए हमने इसका अनसेट में डाला हुआ है ताकि आप इसको देख लें। काकचंडीश्वर का एक भाग है अनसेट में लिखा हुआ है। तो गुलर का बांदा जो है वो रोहिणी नक्षत्र में इसको लाना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। ये देखिए, ये है जामुन पर उगने वाला बंदा का चूर्ण मट्ठा से पीने से विष को नष्ट करता है। ये जो है सो हम जामुन के ऊपर होने वाले बंदा के बारे में बात कर रहे हैं। इसको रखने से धन धान्य की भी वृद्धि होती है। तो जामुन का देखिए, ये जामुन का पेड़ है, हम इसका बंदा नहीं है हमारे पास में, हम केवल सिंबॉलिकली आपको दिखा रहे हैं कि जामुन पर होने वाला बांदा, अगर इसका बांदा आप ले आते हैं, लाने के बाद में उसका चूर्ण बनाते हैं, चूर्ण को मट्ठे के साथ पीते हैं, तो चाहे किसी भी तरह का विष हो वो जरूर उसका शमन हो जाता है। तो हम तो कहेंगे आप जरूर अपने घर में रखें ताकि कभी भी कोई विष का अगर प्रॉब्लम होता हो तो उस समय उसका शमन हो सके। ये जामुन के बांदा के बारे में बात थी। अब आइए आगे बढ़ते हैं। ये देखिए आगे तीन यहाँ श्लोक है। पहला है रेवती नक्षत्र में अश्वत्थ यानी पीपल पर होने वाले बंदा को रखने से जीव वृद्धि होती है, यानी जिसका गर्भपात हो जाता है वो ठीक हो जाता है। तो हम आप बता दें भाई साहब कि हमने पीपल के बांदा के ऊपर बहुत बड़ा वीडियो ही बनाया हुआ है। ये देखिए, ये है पीपल का बांदा और हमने इस पर वीडियो बनाया हुआ है। तो आप इस बांदे को जैसा कि हमने बताया, जैसे काकचंडीश्वर जो कहता है उसके आधार पर कर सकते हैं। आप घर लाएं उसको और अगर उसका इस्तेमाल किया जाए तो जीव वृद्धि होती है, यानी कि जो उसको गर्भपात हो जाता है, गर्भपात की समस्या से छुटकारा मिल जाता है। ठीक है, ये इसको अश्विनी नक्षत्र में लाया जाता है गर्भपात रोकने के लिए। अब आइए बात करते हैं निर्गुंडी का। उसका जो श्लोक था उसमें एक निर्गुंडी संबंधित श्लोक था। तो निर्गुंडी का देखिए, इसका बांडा कह रहा है कि निर्गुंडी पर होने वाले बंदा को भरणी नक्षत्र में विद्वान पुरुष धारण करे। <clears throat> यदि दूध के साथ इसका पान किया जाए तो इससे वीर्य की वृद्धि होती है और मनोबल जो है सो लगातार बढ़ा रहता है। ये हमने निर्गुंडी पर यानी सिंदवार से हम लोग स्थानीय भाषा में कहते हैं, बिहार झारखंड को सिंदवार कहा जाता है। तो इसका जो बांधा होता है वो क्या इस्तेमाल होता है हमने आपको इसमें काकचंडीश्वर के आधार पर बताया। आगे बढ़ते हैं। आगे ये इमली का बांदा। दोस्तों ये इमली का पेड़ है। इमली का बांदा जो है वो पुष्य नक्षत्र में घर में लाना चाहिए और भैरव को अर्पित करना चाहिए। फिर इसको दाहिने हाथ में बांधना चाहिए। इससे कंपन रोग, जिसको कांपने की बीमारी होती है ना, देखते हैं कई लोग कांपते रहते हैं, हाथ पर कांपता है, हिलता है पूरी तरह से, तो उससे पूरी तरह से आराम मिल जाता है और कभी भी उसको कंपन रोग से छुटकारा मिल जाता है। हालांकि इसका बांदा थोड़ा दुर्लभ है।
तो ये भाई ये था इमली के बांदे के बारे में बातचीत थी हम। और ये देखिए महुए का बांदा। दोस्तों महुए के बांदे पर हमने पूरा एक वीडियो ही बनाया हुआ है, आप कभी भी हमारे इस वीडियो को देख सकते हैं। ये आप जो देख रहे हैं पुराने वीडियो का एक भाग हमने लिया हुआ है। और ये देखिए ये है महुआ का बांदा विशाखा नक्षत्र में घर लाना चाहिए और गले में धारण करना चाहिए। इसे किसी भी तरह का भय खत्म हो जाता है, डरावने सपने नहीं आते हैं और पुरुषत्व में यानी शक्ति में वृद्धि होती है। कहीं भी आप जाएंगे आपको डर नहीं लगेगा, आपको जरा सा भय की नहीं लगेगा, कहीं भी किसी के सामने कुछ भी बात कर सकेंगे आप। इसका बांदा बड़ा ही प्रभावशाली है दोस्तों।
साफ साफ नजर आ रहा है।
अब आगे बढ़ते हैं। आगे जो है महुआ के बांदा के बारे में आ, हमने बातचीत की। उसके बाद में जो है ये जो है सो कुश का बांदा है। ये कुश का बांदा है दोस्तों। ये देखिए ये हमारे पास कुछ नहीं था तो हमने बांस का ले लिया है कि भरणी नक्षत्र में इसको घर में लाना चाहिए और पूजा के स्थान पर रखने मात्र से आर्थिक कष्ट दूर हो जाते हैं, इसमें कहीं कोई संदेह नहीं है। काकचंडीश्वर कहता है, लक्ष्मी तंत्रम भी यही कहता है, लाल किताब भी यही कहता है कि कुश का बांदा अगर भरणी नक्षत्र में घर लाया जाए और ला करके उसकी विधिवत पूजा की जाए, पूजा के स्थान पर रखा जाए, तो निश्चित रूप से आर्थिक संकट जो होते हैं वो दूर हो जाते हैं। ये कुश के बांदा के बारे में हमने आपको बताया। अब हम आगे बढ़ेंगे और कुश के बांदा के बाद में हम बात करेंगे आगे जो है वो है हरसिंगार का यानी पारिजात का बांदा। पारिजात के बांदे पर हमने पूरा वीडियो बनाया है। इसे भी पुष्य नक्षत्र में ही घर लाना चाहिए और लाल कपड़े में लपेट कर तिजोरी में रखना चाहिए। कभी भी धन की कमी नहीं होगी। आपको कभी भी धन की समस्या जो होती है, निर्धन जो हो जाते हैं, वो कभी भी नहीं होंगे अगर हरसिंगार यानी पारिजात का बांदा आप घर में लाते हैं। हालांकि ये बहुत ही दुर्लभ है, बहुत ही दुर्लभ है दोस्तों। मेरे पास भी ये बांदा नहीं है, हम भी इसे ढूंढ ही रहे हैं। और ये ये देखिए हरसिंगार, ये हमने पूरा यही बनाया था। इसे मग्घा नक्षत्र में अगर लाकर घर में कहीं भी रखें तो समृद्धि एवं संपन्नता में वृद्धि होती है।
है वो सफ़ेद रंग का होता है और
ये दो तरह की बातें थी, हमने आपको पूरा इसका वीडियो बनाया है, आप वीडियो को देख सकते हैं
फूलों की तुलना माता की
और वीडियो के आधार पर ही इसको कर सकते हैं।
फूल माने जाते हैं।
इसका एक फूल वगैरह हम आपको दिखा रहे हैं, साथ में इसकी पत्तियों को दिखा रहे हैं ताकि आप इसको ढंग से पहचान लें।
जो कि माता लक्ष्मी को सबसे ज़्यादा पसंद करती है। कहा जाता है कि
हरसिंगार यानी पारिजात का बांदा कैसा होता है, पारिजात का पौधा कैसा होता है, इसका बांदा कैसा होता है, ये आप देख सकते हैं।
के ये
ये देख ले रहे हैं, ये जो है सो पारिजात के आ, का जो है ये ये फल है जो आपको दिखा रहे हैं।
और ये फलियाँ कुछ जो वो चार आना जो चवन्नी चलती थी कुछ इस तरह की थी, उसी रंग में ये इसके जो फल है।
ठीक है, इसकी पत्तियाँ भी आपने देख ली। अब आगे बढ़ते हैं और ये <clears throat> आगे बढ़कर के ये देखिए नीम है। नीम का पेड़ भाई बहुत बड़ा हमको नहीं मिल पाया, तो नीम का बांदा श्रवण नक्षत्र में घर में लाया जाए और अपने शत्रु से केवल स्पर्श करा देंगे ना तो उसके बुरे दिन आने शुरू हो जाते हैं।
नीम का बांदा बहुत ही दुर्लभ है, नहीं मिलता, लेकिन आप दोस्तों अपने शत्रुओं को मारने के लिए, उसको पस्त करने के लिए इसका प्रयोग बहुत ही कम करें। जब तक कोई गुरु नहीं बोले, गुरु के निर्देश में ही ऐसा करें। हो सकता है वो आपसे दोस्ती वैसे ही कर ले, ये क्योंकि ये बांदा बहुत ही खतरनाक होता है, इसका इस्तेमाल बहुत ही कम करना चाहिए। तो ये नीम के बांदे के बारे में बात हो गई। अब आइए हम बात करते हैं आम के बांदा के बारे में। दोस्तों ने आम के बांदा पर भी पूरा वीडियो बनाया हुआ है। इसको एकादशी दिन के दिन घर लाना चाहिए या धनिष्ठा नक्षत्र में घर लाना चाहिए। इसको भुजा पर धारण करने से कभी भी आपकी हार नहीं होती। दाम्पत्य जीवन जो है उसमें लगातार वृद्धि होती रहती है। दाम्पत्य जीवन अगर खराब है आपका तो आम के बांदा का इस्तेमाल कर सकते हैं आप। धनिष्ठा नक्षत्र में घर में लाना है तो ये देखिए आम के बांदे पर हमने वीडियो बनाया, आप इसे देख सकते हैं। ठीक है, ये देखिए यह आंवले का बांदा। आंवला जो है, आंवले का वृक्ष देख रहे हैं आप, आंवले का छोटा वृक्ष हमें मिल पाया तो हमने उसको आप, हम आपको उसको दिखला रहे हैं। आंवले का बांदा बुधवार के दिन घर लाना चाहिए और दाहिनी भुजा पर बांधने से चोर, डाकू, हिंसक पशु का भय नहीं रहता। आप ये बांदा जो है, ये भी बांदा बहुत ही दुर्लभ है दोस्तों। हमें तो इसका बड़ा पेड़ नहीं मिल पाया था रांची जैसे जगह में, तो हमने छोटे वृक्ष को ले लिया ताकि आप इस मतलब सिंबॉलिकली है ये, आप इसको देख सकते हैं, समझ सकते हैं कि भाई ये जो है आंवले का बांदा, आंवले का पेड़ कैसा होता है बोलने की ज़रूरत नहीं। इसकी पत्तियां हम आपको दिखा रहे हैं, देखिए पत्तियां हैं इसकी, और पेड़ बड़ा होता है, जंगल में आमतौर पर मिल जाता है, घरों में भी आजकल लोग लगा रहे हैं इसे। आंवला कोई बहुत दुर्लभ चीज़ नहीं, लेकिन इसका बांदा बहुत ही दुर्लभ है। अब ये देखिए सिरिस का बांदा है। ये सिरिस जो है, इसका जो बांदा होता है उसको रवि पुष्य या गुरु पुष्य में घर लाना चाहिए। धन धान्य देने वाला माना जाता है इसे। और सिरिस का बांदा भी दोस्तों बहुत ही सुलभ नहीं होता, ये भी दुर्लभ ही होता है, लेकिन जंगलों में कभी कभार ये नज़र आ जाता है। अब चाहें तो इसको हम देख सकते हैं, आप सिरिस का बांदा मेरे से ले सकते हैं। ठीक है, ये सिरिस का पौधा हम आपको दिखा रहे हैं ताकि आप सिरिस के पौधे को ढंग से समझ सकें कि कैसा होता है, और इसका बांदा आप रवि पुष्य या गुरु पुष्य में घर ला सकते हैं। ठीक है, ये सिरिस के पौधे के बारे में बात हो गई, उसके बांदा के बारे में बात हो गई। ये देखिए बेर का बांदा दोस्तों, ये जो है ये इस पर हमने पूरा वीडियो ही बनाया हुआ है। और बेर का बांदा स्वाति नक्षत्र या मूल नक्षत्र में घर में लाना चाहिए। पूजा के बाद घर में गुप्त स्थान पर रखना चाहिए। कहते हैं इससे दिन दूनी रात चौगुनी उन्नति होती है। बेर का बांडा बहुत ही दुर्लभ है, बहुत ही दुर्लभ है। स्वाति या मूल नक्षत्र में घर में लाना चाहिए। ये जैसा कि काकचंडीश्वर कहता है, लक्ष्मी तंत्रम कहता है। लक्ष्मी तंत्रम ये भी कहता है कि लाल कपड़े में बांध कर धारण कर लें, जो भी मांगोगे वह सब आपको मिलेगा। ये माता लक्ष्मी का वचन है दोस्तों। आपको बता दें कि बेर में भगवान विष्णु का आवास, उनका वास होता है और उन माता लक्ष्मी का ये वचन है कि अगर इसको धारण किया जाए तो जो मांगोगे पूरा होगा। और तो ये भाई अब आगे हम बढ़ेंगे और ये देखिए ये जो है ये है आपका बेल का बांटा। ठीक है, अश्विनी नक्षत्र में से घर में लाना चाहिए। इसका इस्तेमाल विशेष साधना के लिए किया जाता है।
जो बहुत बड़े साधक होते हैं, हम सिंबॉलिकली दिखा रहे हैं, मेरे पास बेल का बांदा है नहीं, सिंबॉलिक है ये ये बांदा, ठीक है। तो आप इसको विशेष साधना के लिए इस्तेमाल किया जाता है या आम आदमी के लिए नहीं होता है ये। फिर भी अगर आम आदमी चाहे तो आम आदमी इससे अदृश्य होने की क्षमता आ जाती है। अगर आम आदमी की बात करेंगे, इसका बांदा इस्तेमाल किया जाए तो, इसकी विधिवत पूजा की जाए और सिद्ध किया जाए तो, ठीक है। सिंबॉलिकली सिंबॉलिकली आपको हम दिखा रहे हैं आपका, इसका ओरिजिनल मेरे पास है नहीं बांदा, बस आप ये वीडियो बना रहे हैं ताकि समझ में आ जाए आपको। ये देखिए बांदा को हमने ये जड़ को दिखाने की कोशिश की थी आपको। अब ये देखिए, ये अर्जुन पेड़ का बांदा, अर्जुन का पेड़ा पहचानते हैं, रवि पुष्य योग में इसको लाना चाहिए और सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करने वाला ये बांदा माना जाता है। और अर्जुन का पेड़ देखिए हम दिखा रहे हैं ताकि आप इसको पहचान लें, ढंग से समझ लें कि अर्जुन का पेड़ होता कैसा, उसकी पत्तियां कैसी होती हैं, उसके वृक्ष कैसा होता है, और आपको कहीं कन्फ्यूजन नहीं रही। अमरूद के जैसा कुछ कुछ ये पेड़ होता है और मतलब कह लीजिए कि इसका बांदा भी दुर्लभ भी होता है, बहुत ही कम मिलता है लेकिन मिल जाता है, ऐसा नहीं कि ये बहुत ये है। अब आइए काकचंडीश्वर की एक और श्लोक के बारे में बात करें। कहा जाता है बंदाक वृक्ष को ग्रहण करके स्वर्ण पत्रक से संयुक्त कर हाथ, कंठ और कमर में रोग शांति के लिए धारण करें, ये काकचंडीश्वर कहता है। तो ये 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 मतलब बंदा वृक्ष को जरूर लाएं। तो दोस्तों जहाँ तक हमारी कोशिश हुई कि हमने कुछ कुछ जो हमारे पास थे बंदा, हमने उसको बारे में आपको बताया।
बार बार यही कहता हूँ कि आप इस्तेमाल नहीं, लेकिन एक अच्छे गुरु, अच्छे गुरु की के साथ करें, अन्यथा बेकार में इस पौधे को बर्बाद नहीं करें।
आ, हमें लगता है कि आपको ज़रूर ये वीडियो पसंद आया होगा। अब हमको आपको बता दें कुछ कुछ नियम इसके जो हैं। बांदा जब भी आप घर लाएं उसके एक दिन पहले जाकर उसको निमंत्रण दें, उसको कहें कि भगवान कल हम आपको लेने आएंगे, आप मेरे घर चलिए और धन धान्य से जो जिस चीज़ मनोकामना के लिए जाते हैं उसको करें।
वनस्पति शास्त्र में
निमंत्रण देने का तरीका ये है कि गंगा जल, थोड़ा सा अक्षत, थोड़ा पैसा और जाकर के उनको आप विनती करनी है एक दिन पहले सांझ को, ठीक है।
इसको बर्बाद नहीं करना, थोड़ा बहुत अगर इस्तेमाल करना है तो ज़रूर करें। ऐसे व्यक्ति के साथ करें जिसको है इसका।
दूसरे दिन सुबह में एकदम मतलब समझ लीजिए पाँच बजे सुबह में जा कर के आपको उसको घर लाना है, उसमें बोलना है कि भगवान आप हमारे घर चलिए, हमने कल आपको निमंत्रण दिया था और हमारे घर चलिए और जिस मनोकामना की है मनोकामना की बात करिए उनसे।
ऐसा नहीं कि आप उसको तोड़ भी दें, वनस्पति बर्बाद भी हो जाए और।
आप घर में लाने के बाद सबसे पहले उनको स्नान कराएं, स्नान के बाद उनको जो है सो दूध से स्नान कराएं, अगर हो सके थोड़ा सा शहद से भी स्नान करा दें या पंचामृत से स्नान, पंचगव्य और पंचामृत से स्नान कराएं। उसके बाद में जो गुरु मंत्र है कम से कम आपको एक लाख बार पढ़ना है। फिर जो उसका अलग अलग जो मंत्र होता है उस पर आप पढ़ें, तभी अपने घर में स्थापित करें, तभी उनकी पूजा करें, तभी आपको फलदायी होगा। ऐसा नहीं आप ला देंगे और तुरंत में आपको काम करना शुरू कर देगा भैया, ऐसा आ, हम नहीं कहते। किसी भी हाल में किसी भी धर्म ग्रंथ में यह लिखा हुआ नहीं है। और गुरु मंत्र के बगैर आपको कहीं कोई मंत्र है भी नहीं जो आपको इसमें आ, काम कर सके। तो दोस्तों आप हमने आपको बहुत कुछ कुछ बांदा के बारे में बताया। हमें लगता है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। यदि पसंद आए तो कृपया हमारे वीडियो को फैलाएं, चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।